और जब छोटे छोटे पाँव के ऊपर वेट आएगा तो ये इस जगह से वो नीचे ट्रैवल करेगा। अब जैसे कि आप अगर आप शादी में जाओगे तो अब शादी में जैसी बारात आती है तो वो कैसे एकदम भीड़ आती है एकदम से, और जो भी रास्ते में आए सबको दौड़ा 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 धक्का मार के एकदम। देखो भाई, ये है एक नॉर्मल फीट जिसमें नीचे से उठा हुआ रहता है, लेकिन भैया यही क्यों, उन फ्लैट फीट वालों ने क्या,
ऐसा क्या गुनाह किया तो लुट गए, हाँ लुट गए।
साइंस भी इस उठी हुई फीट को अच्छा मानता है, लेकिन जो ये फ्लैट फीट है उसको हमेशा बुरा माना जाता है। भैया ऐसा क्या है इस इसमें, चलो आओ देखें इसे। और ये है वो फ्लैट फीट जिसे सदियों से बुरा माना जाता है, सदियों सदियों से, और इसे आगे भी बुरा माना जाएगा। आखिर ये होता क्यों है और फ्लैट फीट वालों को दिक्कत क्या आती है और दिक्कत क्यों आती है भैया, क्या है उनके साथ परेशानी। सबसे पहले तो एक बहुत बड़ी चीज़ को समझते हैं, जैसे कि ये एक पाँव है, ठीक है, तो इस पाँव के नीचे हमेशा ये उठी वाली चीज़ को साइंस बढ़ावा देती है। वो बोलती है ये चीज़ अच्छी है, और जिनके पास ये नहीं है वो मतलब बेकार है उनका पाँव, उन्हें फ्लैट फीट का नाम देता है, जो कि एक बीमारी है। लेकिन ऐसा क्यों है, चलिए अब ज़रा इसको देखिए। ये भी एक ब्रिज है जिसके नीचे भी ऐसा उठा हुआ एक कर्व है, वैसा ही एक पाँव के नीचे भी होता है। ये एक पाँव है, मान लीजिए थोड़ा गंदा पाँव है लेकिन ये एक पाँव है, उसके नीचे भी उठा, वैसा यहाँ पे होता है। ऐसा इसलिए होता है, मान लीजिए ये आ रहा है एक बढ़िया ट्रक वाला अपना, ये है फुल रेस गाड़ी,
अरे तुम तो बड़े हैवी ड्राइवर हो भाई।
तो क्या होता है जो ये वजन पड़ेगा वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाए ताकि अलग अलग जगह अलग अलग वजन जाए। चलिए इसको अपने पाँव वाले केस में और अच्छे से समझते हैं। अब आप मान लीजिए कि आपको मिला है एक शादी का कार्ड, अब आपको जाना है शादी में। अब शादी में आप जाने के लिए उठे तो आप जैसे ही खड़े होंगे तो क्या होगा, आपके इतने बड़े शरीर का भार किन के ऊपर आएगा, ये दो छोटे छोटे पाँव के ऊपर। और जब छोटे छोटे पाँव के ऊपर वेट आएगा तो ये इस जगह से वो नीचे ट्रैवल करेगा। अब जैसे कि आप अगर आप शादी में जाओगे तो अब शादी में जैसी बारात आती है तो वो कैसे एकदम भीड़ आती है एकदम से, और जो भी रास्ते में आए सबको दौड़ा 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 धक्का मार के एकदम पूरे गार्डन में टेक ओवर कर लेती है और खाने पीने लगती है। मैं आपको बताता हूँ। अब मान लीजिए ये रहा गार्डन का गेट, ये है महामाया गार्डन, ठीक है, ये महामाया गार्डन है। अब यहाँ से बारात आ रही है आ रही है और इतने सारे लोग हैं। अब भैया लोग जैसे ही घुसेंगे, अब जहाँ ज़्यादा मिल जगह मिलेगी, मान लीजिए ये है इतना बड़ा गेट है, तो जहाँ ज़्यादा जगह मिलेगी वहाँ ज़्यादा लोग जाएंगे। तो यहाँ देखिए ये इतनी जगह है, ये लोग आ गए बैठ गए, इधर आ गए, यहाँ बढ़िया देख रहे हो पूरा ग्राउंड है, मतलब खाएंगे पिएंगे मज़े करेंगे। लेकिन यहाँ ज़रा देखिए, यहाँ कितनी कम जगह है, कम जगह है आती, कम लोग आ पाएंगे।
कम लोग आएंगे तो यहाँ कम वजन पड़ेगा, और यही होना चाहिए, क्योंकि ये देखिए आप, ये एड़ी वाला हिस्सा है, यहाँ पे एक बहुत ही मजबूत बोन पाई जाती है जिसका नाम कैल्शियम, नाम से मत डरिए। और यहाँ पे तो भैया पूरा पंजे का स्ट्रक्चर ही है जो पूरा प्रोटेक्ट करके रखता है और इतना स्ट्रांग है। अब यही मान लीजिए एक भैया ये फ्लैट फुट है, ठीक है, लोग आए, इधर बैठे इधर बैठे, अब वहाँ पे तो कितनी सी जगह थी, इतनी सी, लेकिन अब यहाँ देखा जाए तो ये पूरी जगह, ये पूरा फ्लैट है, तो लोग इधर भी आके बैठ जाएंगे, खाने लगेंगे, यानी कि पूरा आपका बॉडी का वेट पूरे में इक्वल आएगा, इधर इधर इधर, तो पूरे पे इक्वल स्ट्रेन पड़ेगा, यानी इक्वल वेट आएगा। तो जैसे कि ये तो भैया ये कमज़ोर लोग थे यार, और ये थे दो बाउंसर। अब बाउंसर के ऊपर वजन आएगा तो संभाल लेंगे, लेकिन जो टिड्डों के ऊपर आएगा, जो कमज़ोर लोगों के ऊपर आएगा, वो संभाल नहीं पाते हैं। और यहीं पे देखिए होता ये है, हमारे इस एरिया में लिगामेंट्स रहते हैं। लिगामेंट्स यानी चिंगम जैसे स्ट्रक्चर जो बोन्स को जोड़ने का काम करते हैं, ऐसे पकड़ के रखते हैं एकदम। तो होता ये है कि जब फ्लैट फुट वाले लोग हैं उनके पैरों में पूरा वज़न पड़ेगा, पूरे मतलब यहाँ पर भी एकदम स्ट्रॉन्ग वज़न पड़ रहा है, ठीक है। आर्क फीट वालों में तो यहाँ पड़ता था, यहाँ पड़ता था, लेकिन इधर क्या होता है, इधर भी पड़ता है, तो सीधा ये वज़न आ रहा है, वज़न आ रहा है। तो देखिए जो बेचारे लिगामेंट रहते हैं वो तो बढ़िया यार बैठे हुए थे, आ हा मज़े करते हैं, लेकिन क्या हुआ एकदम से सुनामी आई, सुनामी आई, आती जा रही आती जा रही, और ये पूरे एकदम चिथड़ा उड़ गए,
एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी।
तो यही पेन करने लगता है। और ये अब देखते हैं ज़रा फ्लैट फुट होता क्यों है। तो भैया फ्लैट फुट होने के यही कारण है कि यहाँ पर हमारे जो ये लिगामेंट्स रहती हैं, मसल्स रहती हैं, वो यहाँ पर पूरी जो ये बोन्स रहती है, हड्डियाँ रहती हैं, उनको ऐसे पकड़े रखता है, एकदम ऐसे स्ट्रक्चर बना के रखता है। जैसे कि एक ब्रिज में, जैसा कि आपने देखा था एक ब्रिज में, ये रहा ब्रिज, यहाँ पर सरिया, जो सरिया रहता है यानी कि लोहा, लोहा जोड़ने का काम करता है, ठीक है। तो यहाँ लोहा पकड़ के रखता है, ये लोहा स्ट्रॉन्गनेस देता है इसे। तो वहाँ पर भी यही होता है कि जो मसल्स रहती है वो पकड़े रहती है, और जब वो मसल्स कमज़ोर हो जाती हैं तो भैया होता ये है कि इसका स्ट्रक्चर पूरा फ्लैट हो जाता है, ये हो जाता है एकदम चपटा। दोस्तों जय हिंद, जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, फेसबुक पेज को फॉलो कर लीजिए, इंस्टाग्राम पे आ जाइए, थोड़ी जान पहचान बढ़ाई जाए।